Hello and welcome to EasyChem. Today we will study Cannizzaro reaction. इससे पहले हमने एल्डोल कंडेंसेशन पढ़ा है। तो एल्डोल कंडेंसेशन वो एल्डिहाइड और कीटोन शो करते हैं जहां पर अल्फा हाइड्रोजन होता है। अब हम बात करते हैं ऐसे Aldehydes की जहां पर अल्फा हाइड्रोजन नहीं है। जो अल्फा हाइड्रोजन नहीं है वो वाले जो Aldehydes होंगे वो cannizzaro reaction शो करते हैं। क्या होगा इसमें, देखो हमारे पास हम एक ले लेते हैं ऐसा एल्डिहाइड जहां पर अल्फा हाइड्रोजन नहीं है। ये हमारा है फॉर्मेल्डिहाइड, या फिर हम इसे मिथेनल भी बोल सकते हैं। ये हमारा मिथेनल है। मिथेनल यहाँ पे अल्फा कार्बन ही नहीं है तो अल्फा हाइड्रोजन कहाँ से होगा, तो हमने मिथेनल लिया। एक मिथेनल प्लस हम दूसरा मॉलिक्यूल भी इसका लेंगे। सेम देखो ये मिथेनल ही है, बस इसका हमने डायरेक्शन चेंज किया हाइड्रोजन की, इस तरीके से अरेंज किया। इसको क्या ट्रीट कराना, देखो cannizzaro reaction में हम किसके साथ ट्रीट कराएंगे, इसे कंसंट्रेटेड अल्कली के साथ ट्रीट कराएंगे। जबकि एल्डोल कंडेंसेशन के टाइम पे हम डाइल्यूट यूज कर रहे थे, यहाँ पर हमारा आ गया कंसंट्रेटेड KOH। ठीक, हमने कंसंट्रेटेड KOH के साथ इसको यूज किया है। ये हमारा मिथेनल के दो मॉलिक्यूल है और यूज करना है हम कंसंट्रेटेड KOH के साथ। जब हम इनको रिएक्ट करेंगे और साथ में हम करेंगे हीट, तो क्या होगा, हमारे जो एल्डिहाइड ग्रुप है इसका सेल्फ ऑक्सीडेशन और रिडक्शन हो जाएगा। एल्डिहाइड ग्रुप को रिड्यूस करते हैं, हमें पता है जब हम इसका पार्शियल रिडक्शन करेंगे तो हमें अल्कोहल मिलते हैं, और हम इसको जब ऑक्सीडाइज कर देंगे तो हमको मिलता है कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप। तो अब यही हो रहा है यहाँ पे सेल्फ ऑक्सीडेशन और रिडक्शन होना। एक को आपको कुछ नहीं करना, एक मॉलिक्यूल को आप कन्वर्ट कर दीजिए अल्कोहल में, ये बन गया हमारा अल्कोहल, और दूसरा हमारा बन जाएगा सॉल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड। ये बन गया हमारा सॉल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड। ठीक है ना। ये हमारा, ये क्या है, इसको समझ रहे आ रहा है ना, ये है हमारा COO के और ये है H, COO के और ये H यहाँ पे आ गया, तो हम इसको HCOO के, ये हमारा बन गया। इसका नाम क्या हो जाएगा, पोटेशियम फॉर्मेट। पोटेशियम फॉर्मेट है ये। ये हमारा है क्या, मिथेनल, ये हमारा मिथेनॉल है और ये है मिथेनल। ठीक, तो cannizzaro reaction में क्या है, एल्डोल कंडेंसेशन और कैनिजारो में डिफरेंस याद रखना। कैनिजारो किसके साथ होगा, जहां अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, जबकि एल्डोल कंडेंसेशन कहाँ होता है, जहां पर अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट होगी। ऐसे Aldehydes जिनके पास अल्फा हाइड्रोजन है वो शो करेंगे एल्डोल कंडेंसेशन, और जिनके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं है वो शो करेंगे cannizzaro reaction. एल्डोल कंडेंसेशन के टाइम पर यूज किया जाता है डाइल्यूट एल्कली को, डाइल्यूट NaOH को हम यूज कर रहे थे, जबकि यहाँ पर हम क्या यूज कर रहे हैं, कॉन्सेंट्रेटेड KOH को यूज कर रहे हैं। वहां पर क्या हो रहा था, डाइमराइजेशन हो रहा था, कंडेंसेशन था, मतलब दो मॉलिक्यूल मिलकर एक मॉलिक्यूल बना रहे थे, जबकि यहाँ पर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल उतने ही रहेंगे और क्या हो जाएगा, सेल्फ ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन हो जाएगा। इसको हम डिसप्रपोर्शनेशन भी बोलते हैं। यहाँ पर डिसप्रपोर्शनेशन हो रहा है, इसीलिए इस रिएक्शन को डिसप्रपोर्शनेशन बोल सकते हैं, सेल्फ ऑक्सीडेशन रिडक्शन भी बोला जा सकता है। इंपॉर्टेंट रिएक्शन है aldol condensation and Cannizzaro reaction, दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन होती हैं। तो I think आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। लाइक शेयर कमेंट करें और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.